हाई गाईज इस सुमन बैक ओन यूर स्क्रीन आई होप यू अला डोइंग वेल सो आज का वीडियो है एक फेस मास्क और यह कोई नॉमल फेस मास्क नहीं तो चाकोल फेस मास्क है सो मैंने सोचा इस लॉक्डाउन में और कॉरंटाइन के टाइम पे अपनी स्किन को थोड़ा ज्यादा अटेंशन दू सो मैंने यह प्रोड़क्ट लिया था अपने ही नॉर्मल मेडिकल स्टोर से और यह प्रोड़क्ट की प्राइस थी अराउंड फिफ्टी और एक डिस्क्रीमर ज़रूर दीना चाहूंगी कि जब आप यह प्रोड़क्ट को फिंगर्स में लो तो आप एक ही फिंगर्स से स्टार्ट करो विकाज यह काफी मैसी हो सकता है विकाज यह स्टिकी व्रोड़क्ट है थोड़ा सा एंड जब आप लगाओ अपने फेस पे तो स्टार्टिंग अपने चीक से करो ताकि आप वहां पे फिर्मली अपलाई करोगी और जब भी भी यह प्रोड़क्ट लगाओ तो यह याद रखना कि आपको एक थिन लेयर नहीं लगाना है बिकाज जब आप पील करोगे तो है डेट सेल्स ब्लाक हैड्स यह सब भी निकल सके सो जब आपने हैरलाइन की तरफ आते हो तो काफी कैरफुली लगाना होता है बिकाज मुझसे गलती हुई थी मैंने से ज्यादा ही क्लोज लगा दिया था अपने आइब्रोज की तरफ और मेरे आइब्रोज लिटरली प्ल और अफ्टर 20 मिनिट्स आप चेक कर सकते हो आप अपने फेस को टच करोगे तो आपको ऐसी टेक्स्चर और ऐसा फीलिंग आना चाहिए कि कम्प्लीटली सूख चुका है और यह प्रड़क्ट अपके हाथों पर इच पकना नहीं चाहिए जब आप इसे पील करोगे तो सो मैंने दीरे दीरे अपने चिन एरिया से स्टार्ट किया अप चाहो तो फोर हेड्स से भी स्टार्ट कर सकते हो मैंने थोड़ा सा पील किया और उपर चलिए अपनी चीक्स की तरफ ताकि मैं इसे फॉर्मली निकाल सोगो और आपको इसे काफिस दीरे दीरे निकलना है पि जिसे आप देख रहे हो मैं काफी दीरे धीरे निकाल रहे हूँ, मेरे मॉमेंट्स पर आप लोग ध्यान दो जब आप मेरे चिं के तरफ देख रहे हो, जो चोटे-चोटे पीसेर है जो मैं रब करके निकाल रहे हूँ, वो उस honor उस तरफ इसलिए है बिकज मैंने वहाँ पे काफी थिन लेयर लगाया था और जहाँ जहाँ पे मैंने थिक लेयर लगाया है वो काफी इजीली निकल रहा है like in just one whole piece आपको थोड़ा से दर्ध हो सकता है और जब मैंने यह मास्क निकाल लिया है completely आप देख सकते हो कि सारे blackheads, dead cells और facial hair most probably ये facial hair को remove करते हैं and you can see the dirt I know it's gross it's gross please excuse it but मुझे अपलों को results दिखाने थे तो इसलिए मैंने zoom कर लिया थोड़ा सा और mask को दिखा भी दिया कि ये कैसे दिखता है so मेरी skin से complete oil, dirt, facial hair, facial hair मैं बोलूंगी 80% निकल चुका है and even blackheads, whiteheads जो हमारे chin के around होते हैं so अभी हमारे skin को कफी peeling सेहनी पड़ी है तो skin कफी sensitive हो चुकी है तो मुझे कोई gel type moisturizer ही use करना चाहिए so मैंने यहाँ पर लगाया garnier का eye roll on because इसके बाद मैं सोनी ही जाने वाली थी तो मैंने उसे दीरे-दीरे massage किया circular motions में and then मैंने लिए alo gel and alo gel is the best gel for hydration क्यूंकि हमने हमारे face से facial hair remove किया है तो hydration ज़रूरी है so ये दो product लगा कि मैं आराम से सो भी सकती हो next day morning my skin will be plumbed और मेरी skin बिल्कुल भी dry नहीं रहेगी so ये था मेरा एक mini tutorial of how to use charcoal face mask आपको पसंद आए तो